हेलो गाईज, वेलकम बेक टो माई चैनल ब्यूटी अन फैशन गाईड, मैं हूँ मोसुमी और मैं आज आप लोगों साथ बोरलिंग के बारे में बात करने वाली हूँ आप लोगों पता ही है कि विंटर का सीजन अभी आ गया है, इस सीजन में हमारा जो स्किन होता है वो बहुत ज्यादा ड्राइ हो जाता है, हमारा जो फेस होता है वो ड्राइ हो जाना के साथ साथ डल भी हो जाता है और हमारे जो लिप्स होते है वो ड्राइ होने के साथ साथ उ पहले मेरे इस वीरियो को लाइक जरूर करते ना और इस तरफ जो लाल कलर की सब्सक्राइब बटन है उसे भी प्रेस कर देना पहले बात कर लेते हैं इसकी पैकेजिंग की इसका जो उपर वाला पैकेजिंग है वो कुछ इस तरह से कार्ड़ पर है अब लोग देख सकते हैं अब देख लेते इसकी अंदर की packaging कैसी है इसकी जो अंदर की packaging है वो कुछ इस तरह से है आप देख सकते है So guys, बोल्डिंग के packaging के बारे में क्या बोलना क्यूंकि हम जब बच्पन से देखते हा रहे हैं कि इसका जो packaging है इसमें कोई changes नहीं है इसका जो body वाला part है वो green color में है और इसका जो उपर वाला part है ये कुछ black color में है आप लोग देख सकते हैं लेकिन बोर्लिंग का एक दूसरा box में भी available है वो है ये ये कुछ इस तरह से available है आप लोग को दुकान में easily इसको मिल जाएगा इसका जो packaging है ये plastic के ऐसे जहकन में आप लोग देख सकते हैं इसका उपर जो पार्ट है ऐसे जहकन है उसको एसे खोलना है आप लोग देख सकते हैं अब बात कर लेते हैं इसकी पर प्राइस और कौन्टिटी की जो प्राइस बोध 34 डूपीज है मैंने इसको सुपर मार्केट से खरीदा है अब रूजे तो इसको पर मार्केट से भी खरीज सकते हैं या किसी ओनलाइन से बी पर्चेस कर सकते हैं क्यूंकि बोल्लिंग जो है अब हर जगा में ही अब बैघ ले हुँ तो फी चलिए देख लेगते हैं सो गाइस जो पहला टिपस है वो है विंटर के सीजन में हमारा जो स्किन होता है वो बहुत ज्यादा ड्राइ हो जाता है और उस ड्राइनेस को दूर करने के लिए हम अपने स्किन पर बोडी लोशन का एपलाई करते हैं लेकिन बोडी ल लेना है मैंने यहां पर हिमालेया का लिया हो है आप लोग जो बोडी लोशन यूज करते हैं उसको ले सकते हैं अगर आप लोग को इस हिमालेया बोडी लोशन के बारे में डीटेल्स में जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंड करके जरूर बताना मैं आप लोग के शेयर कर द आप लोग देख सकते हैं, मैंने याँ पर थोड़ा सा ही बोर्लिंग लिया हुआ है, क्यूंकि बोर्लिंग जो है वो बहुत ज्यादा ओईली होता है, इसलिए थोड़ा सा ही चलेगा, और इसको एपलाई करने से पहले मैं आप लोगों को बता दू, यह जो प्रोड़क्ट है अब इसको अपने अलवार हैंड पर या बोड़ी पर एपलाई कर लेना है, ऐसे आप लोग देख सकते हैं, आप लोग देख सकते हैं, कि मैंने इसको अच्छी तरह से अपने हैंड पर अपने बोड़ी पर अच्छी तरह से इसको एपलाई कर लिया है, आप लोग देख सकत यूपित से क्या वाध यूस सṇच के वर अधर उसकते स्रेक्शेह आधर बइलाई यूने धर अर पूंशा करने वाले हूं कि कैसे अपने स्रेक्षर यूर्य ध्रें को यूनिये थे बícia अधर में इसके कि अधर 25 दूर्म ड्रैने सब्सक्राइब लेना है अप लोग देख सकते हैं मैं इसको अपने फेस के अकोडिंग आप लोग देख सकते हैं और इसमें थोड़ा सा ही बोरोलिंग एट करना है क्योंकि बोरोलिंग जो है बहुत ज्यादा ओयली होता है हमरे स्किन को मॉइस्चर करता है इसमें भरपूर मात्रा में मॉइस्चर होता है जो हमारे स्किन के लिए भी बहुत ज्यादा अच्छा होता है सो मैं इस दोनों को mix कर लूँगी ऐसे और इसको अपने all over face पर ऐसे apply करने ना है और इसको आप लोगों को ध्यान में रखना है इसको आप लोगों को रात मेर ही use करना है ताकि ये हमारे skin पर बैठे और इसका जो work है वो पूरी तरह से दिखा है इसका जो work है वो है जो night cream है वो हमारे skin को dull होने से बचाएगा और जो borling है वो हमारे skin को moisture करने में हमारी मदद करेगा जो मेरा जो ठीका था वो उपर उठ गया है तो sorry इसको लगाने से वो ठीका उपर उठ गया है आप लोग देख सकते हैं मैंनी इसको अपने all over face पर apply कर लिया है आप लोग को भी इसको all over अपने face पर apply कर लेना है आप लोग चाहे तो इसको अपने नेक पर भी ऐसे इस्तेमाल कर लीजिए और इसको रात भार छोड़ दीजिए और सुभा जो है आप लोग देख सकते हैं इसने अपना वर्क पूरी तरह से दिखा दिया है तो गाइस मेरा जो थार्ड और लास्ट यूजिए बो है हमारे लिप्स के बारे में विंटर के हमारे जो लिप्स होता है बो ड्राइ होने के साथ फट भी जाते हैं तो मैं आज आप लोगों को हम अपने लिप्स के रिपेर के लिए यूज कर सकते हैं थोड़ा सा बोर्लिंग लेना है और बोर्लिंग को ऐसे लेना है अपने लिप्स के अकॉर्डिंग ही आपको लेना है ऐसे आपको ध्यान में रखना है कि आपको इसको सोने से पहले ही एको आप लोग देख सकते हैं कि मैंने अपने अपने अलोबर लिप्स पर अपलाई कर दिया है यह आप लोग देख सकते हैं सहो आइसे ही छोड़ देना है आप लोग ल Nashville कर देखेंके जो हमारा लिप से लोग जो फट गया थे गये हैं और अगर आप एक टीशू शे अपने लिप्स को ऐसे पोच लेंगे तो आप लोग देख सकते हैं जो ड्राइ स्केन हमारे लिप्स पर जम जाती है भो भी निकल आई है अगर आप लोगों को मेरा आज का ये वीडियो पसंद आये तो मेरे इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना अपने दोस्तों के शाथ ज्यादा से उप्लेश कर देना और पास में जो बेल आइकेन है उसे भी प्रेस कर देना ताकि आप लोगों को नेक्स वीडियो की अपडेट मिलती रहे मेरे इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू